Hello guys, welcome to Unacademy. कैसे हैं आप सभी लोग? तो कल हमने introduction of the integration start किया है। कल हमने इंट्रोडक्शन पढ़ा है इंटीग्रेशन का। अब हम उससे आगे पढ़ने वाले हैं। कल हमने क्या करा था, इंटीग्रेशन क्यों यूज होता है, इंटीग्रेशन क्यों हमारे सिलेबस में आता है, इंटीग्रेशन का यूज क्या होता है, आईलेट रूल्स क्या होता है, ये सारी चीजें देखिए और बाकी फॉर्मूलेज को समझा। आज हम इंटीग्रेशन को उससे आगे स्टार्ट करेंगे। आगे स्टार्ट करने से पहले आपके लिए एक अनाउंसमेंट है के लिए आपके लिए रैंक इंप्रूवमेंट बैच, आपके लिए rank improvement batch next month से जून में, रैंक इंप्रूवमेंट बैच आपके लिए नेक्स्ट मंथ जून से स्टार्ट होने जा रहा है। इसके लिए अगर मैं आपसे बात करूं तो ये बैच आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट थिंग, जिन लोगों को लगता है कि उन लोगों की रैंक प्रीवियस ईयर्स कुछ अच्छी रैंक आई है, वे अपनी रैंक को थोड़ा इंप्रूव करना चाहते हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बैच है। जिन लोगों को ये लगता है कि उनका बेस अभी क्लियर है, अच्छा बेस है उनका, बट उनका टाइम वगैरह या फिर उनको अच्छे क्वेश्चंस या कंसेप्ट है, ये सारी चीजें नहीं मिल रही हैं, वह अपना कहीं भी यूट्यूब पर या किसी दूसरी जगह पर अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करिए। जिनको थोड़ा सा भी लग रहा है वह लोग क्या करिए, जल्द से जल्द हमारे से जुड़िए। यहाँ पर रैंक इंप्रूवमेंट बैच में आपको हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस, आपको कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चंस, ये सारी चीजें आपको कराएंगे ताकि आपकी रैंक इंप्रूव हो। सेकंड थिंग, थर्ड थिंग, जो लोग अभी टेस्ट सीरीज वगैरह दे चुके हैं, उनके मार्क्स टेस्ट सीरीज में अच्छे आ रहे होंगे, तो उन लोगों के लिए भी रैंक इंप्रूवमेंट बैच बहुत अधिक इंपॉर्टेंट होने वाला है कि वह उसमें उन अच्छे मार्क्स को और अच्छा करें, उन अच्छे मार्क्स को और अच्छा करें। आप उसके लिए ये मत रुकिए कि आपको ये सेशन, ये वीडियोज यहाँ पर हमारा इस टाइम पर कंप्लीट होगा, नहीं, आपको वहां पर अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है। अगर आपकी अभी रैंक अच्छी आ रही है तो आप उसको अच्छे से और भी अच्छा कर सकते हैं। तो और अच्छी क्या रैंक होती है, अंडर हंड्रेड, वन डिजिट रैंक, ये बहुत अच्छी रैंक्स होती हैं। तो आपको क्या करना है, इन रैंक के लिए अपने आप को इम्प्रूव भी करना पड़ेगा और इस इंप्रूवमेंट बैच के लिए ही आपके लिए आर आई बी बैच लाया गया है कि आप अपने को इम्प्रूव कर सकें। तो जिन भी लोगों को रैंक इंप्रूवमेंट बैच के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम है, वह हम मुझसे टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं। आपको टेलीग्राम पर सारी डिटेल्स दी हुई है कि टेलीग्राम पर हमारे टीम से किसी भी प्रकार से डाउट के लिए आपको क्या पूछ सकते हैं। फर्स्ट थिंग, टेलीग्राम की लिंक मैं आपको in the end of the session में दे दूंगा कि क्या है। आप मुझसे वहां पर पर्सनली पूछ सकते हैं कि सर टेलीग्राम पे आप पूछ सकते हैं कि रैंक इंप्रूवमेंट बैच के बारे में बता दीजिए, लिंक आपको एंड ऑफ द सेशन में मिल जाएगी। फर्स्ट थिंग, चलते हैं कि क्यों Unacademy प्लस का Subscription लेना चाहिए। तो Subscription लेने के लिए आपके लिए यही कुछ रीजंस है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन की अगर बात करें तो डाउट क्लियरिंग सेशन, हर हर फोर्थ सेशन आपके लिए डाउट क्लियरिंग सेशन होता है। हर फोर्थ सेशन आपके लिए डाउट क्लियरिंग सेशन होता है, जो कि सबसे डिफरेंट है। आप कहीं भी ऑफलाइन प्लेटफॉर्म में देखिए या फिर आप किसी भी प्रकार से यूट्यूब पर देखिए, आपको ये सारी चीजें doubt clearing session, separate doubt clearing sessions नहीं होता। यहाँ पर हर फोर्थ सेशन डाउट क्लियरिंग सेशन होता है। यहाँ पर वीकली टेस्ट आपको मिलते हैं, वीकली टेस्ट मिलते हैं, मंथली टेस्ट जो कि आपको मेगा क्विज के फॉर्म में मिलते हैं। यहाँ पर आपको लैंग्वेज की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। यहाँ पर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज की चीजें आपको मिलेगी। जो लोग हिंदी में कंफर्टेबल है वह हिंदी में देख सकते हैं, जो इंग्लिश में कंफर्टेबल है वह इंग्लिश में देख सकते हैं। ये रहा हमारा रैंक इंप्रूवमेंट बैच जो कि नेक्स्ट मंथ से आपके लिए स्टार्ट होने वाला है। क्रैश कोर्स की फैसिलिटी आपको यहाँ पर अवेलेबल रहती है कि क्रैश कोर्स आपका जैसे ही सारी चीजें September अक्टूबर में कंप्लीट होगी, क्रैश कोर्स स्टार्ट हो जाते हैं ताकि आप जो भी आपने पढ़ा है उसको लास्ट फिनिशिंग दे सके और आपके सारी चीजें एक बार और फिर से रिवाइज हो सके। और डेली लाइव क्लासेस रहती है, आप यहाँ पर ऐसा फील करेंगे कि आप टीचर्स के साथ बैठ के पढ़ रहे हैं। अगर उसमें बात की जाए कि क्या अलग और फैसिलिटीज मिलती है कि यहाँ पर आपके लिए सबसे पहली चीज यहाँ पे एनिमेशंस की चीजें रहती है जो कि आपके यूट्यूब और ऑफलाइन में नहीं मिल सकता, जो कि यहाँ पर इतनी एनिमेशंस आपको मिलते हैं। डाउट क्लियरिंग सेशंस रहता है, over overall pool leader board रहता है, यहाँ पे लीडर बोर्ड रहता है, इससे आपको रैंक पता चलता है, आपको ये पता चलता है कि ओवरऑल कंपटीशन कितना है, क्या एक्यूरेसी, क्योंकि आपको पता है gate ही एक ऐसा एग्जाम है जहां पर एक्यूरेसी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट करती है और एक्यूरेसी आपकी तब आएगी जब नंबर ऑफ द क्वेश्चंस आप दूसरे कॉम्पिटिटर्स के साथ करेंगे, और ये आपको कहीं नहीं मिल सकता, ना ही आपको यूट्यूब पर मिल सकती है ये सारी चीजें, ना ही आपको किसी ऑफलाइन मोड में, क्योंकि वहां पर आपको ये सारी daily overall pool leader board और ये लाइव क्विज का डेली आपको नहीं मिल सकता। इस चीज के लिए आपको Unacademy प्लस Subscription को लेना चाहिए, क्योंकि accuracy is one of the most important factor guys. चलिए तो फिर से आपको ये बता देता हूं कि आपके लिए जो अभी दो आवर की क्लासेस चल रही हैं, टाइमिंग के लिए आपके लिए बता देता हूं, दो आवर की आपके लिए क्लासेस चल रही हैं डेली। वन आवर की बात की जाए, वन आवर ऑन यूट्यूब। चलिए यहाँ पे बता देता हूँ आपकी दो आवर की क्लासेस चल रही हैं, one hour on YouTube, one hour daily on YouTube, जिसकी टाइमिंग क्या है, जिसकी टाइमिंग जो अभी है nine A M to ten A M, nine A M to ten A M. And दूसरे वन आवर की टाइमिंग क्या है, जो कि आपके लिए स्पेशल सेशंस चल रहे हैं, जो कि आपके लिए स्पेशल, जो कि आपके लिए स्पेशल सेशंस चल रहे हैं। स्पेशल सेशन की टाइमिंग क्या है, स्पेशल सेशन की टाइमिंग है five to six P M. तो स्पेशल सेशन की जो टाइम, ये बात है, ये पहली चीज, ये स्पेशल सेशन Unacademy ऐप पर चल रहे हैं, Unacademy ऐप पर चल रहा है आपके लिए, जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्री है, क्योंकि बहुत सारे लोग Unacademy के इसमें सोचते हैं कि कहीं ये पेड तो नहीं, ये गाइस बिल्कुल फ्री है। अब आपके लिए दूसरा डाउट ये रहेगा कि ये जो सेशन है कितना इंपॉर्टेंट है, वह बात सुनिए।
अगर आप यूट्यूब पर वन आवर की क्लास कर रहे हैं तो यहां पर सिर्फ आपको कंसेप्ट प्लस ऑफ कुछ क्वेश्चंस आपको करा रहा हूं, बट वन आवर की ये स्पेशल सेशंस में आपके लिए प्रीवियस ईयर GATE क्वेश्चंस किए जा रहे हैं। प्रीवियस ईयर्स GATE क्वेश्चन ये आपके लिए डेली प्रैक्टिस टाइप चल रहा है, आपके डेली प्रैक्टिस पेपर्स, ये डेली प्रैक्टिस पेपर्स आपके चल रहे हैं मेरे साथ। मैं आपको सारे क्वेश्चंस दूंगा, आपको डेली क्विज टाइप होगा, सारे उसका सॉल्यूशन होगा। तो सिर्फ और सिर्फ आप वन आवर के यूट्यूब के सेशन से आपके मार्क्स नहीं आने वाले मैथ्स में, इसकी मैं गारंटी दे रहा हूँ। अगर आपको मार्क्स चाहिए तो आपको वन आवर ऑन यूट्यूब भी पढ़ना पड़ेगा और one hour on special session भी पढ़ना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि 15 मार्क्स के बहुत इतने ज्यादा वेटेज वाले सब्जेक्ट को आप डेली के दो आवर्स तो दे ही सकते हैं, और अभी बहुत टाइम है इसलिए आप दो आवर्स तो दे ही सकते हैं। तो आपको क्या करना है, डेली का रिमाइंडर सेट कर लेना, दो आवर्स आपके लिए nine A M to ten A M और इवनिंग में हमारा five to six P M. Link जो है स्पेशल सेशन के लिंक में अपने चैनल पर डाल देते हैं हम आपको, जिसकी लिंक मैं एंड में अभी बता दूंगा, और आपके अभी कमेंट सेक्शन में भी देखिएगा आपको लिंक मिल चुकी होगी। ठीक है, तो विदाउट एनी डिले अब हमारा सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले कल एक फॉर्मूला मैंने लिखा था, one upon x, one upon x root over a square minus of x square d x. कल मैंने ये एक फॉर्मूला लिखा था, यस और नो? कल मैंने ये एक फॉर्मूला लिखा था, तो इस फॉर्मूले का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, one upon a sec inverse x by a plus of c, कल ये बताया था। तो इसमें कल मुझसे थोड़ी सी स्लाइटली मिस्टेक हो गई थी, इसलिए मिस्टेक ये हो गया था कि यहाँ पर मुझे लिखना क्या था, integration of one upon x root over x square minus of a square d x, ये वैल्यू एक्चुअल में थी, उसका फॉर्मूला है one upon a sec inverse x by a. जल्दी जल्दी में थोड़ी सी ये स्लाइट मिस्टेक हो गई थी, तो आप ये जो है इसकी जगह पर आप चेंज कर लीजिएगा कि मैंने इसकी जगह पर आपको एक्स स्क्वायर पहले लिखना है, ए स्क्वायर बाद में। ये थोड़ा सा जल्दी जल्दी में हो गया था, तो आप भी इस चीज को थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा। ये इसके बारे में मुझे अंशुल त्यागी ने बताया था, आई थिंक अंशुल अभी आप लाइव होंगे, थैंक यू सो मच, आपने ये मिस्टेक को पकड़ा। जो भी ऐसी मिस्टेक हो या फिर जल्दी जल्दी में ऐसी सिली मिस्टेक हो जाती है, ह्यूमन एरर सबसे होते हैं, तो आप इसके लिए ऐसे कमेंट करने के लिए धन्यवाद। आप ऐसा, इसका मतलब ये है कि आप अटेंटिव हैं, वेरी गुड गाइस। तो कुछ नहीं, आपको ये फॉर्मूला लिख लेना, इसकी जगह पर स्लाइट मिस्टेक हो गया था, ऐसा ये कोई बिग डील नहीं है, ठीक है। चलिए तो आज का हम सेशन स्टार्ट करते हैं आगे से। तो सबसे पहली चीज मैं देख रहा था, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे लेबिनिट्स रूल कब स्टार्ट होगा, तो अब टाइम आ चुका है आपका लेबिनिट्स रूल स्टार्ट होने का। हेडिंग डालिए लेबिनिट्स लेबनिट्स रूल। ओके, तो लेबनिट्स रूल क्या है? मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आगे जाके आपको मैं कौन से फॉर्मूला बताऊंगा, लेबनिट्स रूल बताऊंगा, रिडक्शन फॉर्मूला बताऊंगा, या कोई भी आपको फॉर्मूला आगे जाके बताऊंगा। ये सारे फॉर्मूले आए कहां से? कहीं और से नहीं आए। ये सारे फॉर्मूले सिंप्लीफाई होकर कहां से आए हैं? ये सारे के सारे फॉर्मूले सिंप्लीफाई होकर आइलेट रूल से आए हैं। ये कोई और अलग से रूल नहीं है, आइलेट रूल से ही लेबनिट्स रूल डिराइव हुआ है। तो आपको क्या है, सबसे जनरल फॉर्मूला अगर इंटीग्रेशन में बताया जाए तो आइलेट रूल, ये वही रूल हर जगह यूज होता है। इसको यूज करके हमने कुछ स्टैंडर्ड केस थे तो उसमें हमने इसे सिंप्लीफाई करके कर लिया। क्या ये आइलेट रूल है? आइलेट रूल की बात की जाए तो Eilert rule is if u is equals to x to the power n and v is equals to e to the power ax और, और sin ax और cos x, और अगर हमको निकालना हो then integration of u dot of v dx is nothing but is nothing but first function as it is integration of second minus differentiation integration of second plus u double dash v3। कोई वरी मत हो, ये पहले मुझे बता देने दीजिए, फिर आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। V4 up to dash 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 infinity. तो इसकी बात करें, पहली चीज अगर हम इसकी बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले कहा जाए तो यहाँ पे क्या है, u, u dash, u double dash, u triple dash, ये सारी चीजें क्या हैं, these are nothing but derivative. Okay, now v1, v2, v3, ये सब क्या है, these are nothing but integration, these are nothing but integration. Now अब मैं आपको ये सारी चीजें बताता हूं कि इसके अगर ये सारी चीजें हैं तो ओवरऑल ये फॉर्मूला हुआ कैसे। ध्यान से सुनिए, फिर मैं इसको याद करने का तरीका भी बताऊंगा। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर ये आया कैसे, इसमें ये सारी चीजें u और v को ध्यान क्यों रखना है। पहली चीज, पहली कंडीशंस तो ये कल मैंने आपको एक चीज बताई थी गाइस, याद करिए, कल मैंने आपको बताया था प्रेफरेंस हम किसको, अलजेब्रिक को ऊपर क्यों लेते हैं और क्यों हम ट्रिग्नोमेट्रिक और एक्सपोनेंशियल को एंड में लेते हैं। सेम चीज ही यूज हुई है। क्यों सेम यूज होगी? क्योंकि लेबनिट्स रूल और कहीं से नहीं, कहां से आया है, आइलेट रूल से आया है। कैसे आया है मैं बताता हूं। चलिए डिराइव करते हैं अपन। चलिए आपको सिर्फ इसका थोड़ा सा डेरिवेशन समझा देता हूं।
अब मुझे एक बात बताइए, अगर यहाँ पे बात की जाए तो this is nothing but u into v into dx, यही वैल्यू है। ओके, आप आप मानिए इसे फर्स्ट फंक्शन, इसे मानिए सेकंड फंक्शन। आईलेट रूल क्या कहता है आपका? आईलेट रूल कहता है इंटीग्रेशन ऑफ, अगर अपन बात करें first function as it is, integration of second minus integration differentiation of first integration of second dx, यही वैल्यू है। जल्दी से बताइए, यही वैल्यू आती है आपकी? First function as it is integration of second minus integration differentiation of first integration of second dx. Okay, now the question arise guys, आगे चलिए, टेल मी, अगर यहाँ पे बात करूं तो this value is nothing but u integration of v को अपन क्या कह सकते हैं, v1, okay, minus time integration. अब this value is nothing but u of dash and this value is nothing but v dx। इसको थोड़ा सा फील करिए, थोड़ा सा समझिए, आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। इस वैल्यू को तो आपने u डैश लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, मगर इनकी बात की जाए तो अगर हम इसमें फंक्शन कौन से हैं, अगर ये हमारे फंक्शन है e to the power a x sine a x cos a x, इनको अगर हम सही से देखें, इनको अगर हम सही से देखें तो आपसे मैं पूछता हूं, tell me e to the power a x का इंटीग्रेशन क्या होगा? E to the power a x by a, किसकी बात कर रहा हूं? इंटीग्रेशन की। अगर मैं आपसे साइन ए एक्स की बात करूं, साइन एक्स की बात करूं तो आप क्या कहेंगे? साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? साइन एक्स का integration minus of cos of x, और कॉस ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा? कॉस ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा? कॉस ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन होगा साइन एक्स। तो अब मुझे एक बात बताइए, ये तीनों वेरिएबल किस टाइप के वेरिएबल हैं? टेल मी, ये तीनों वेरिएबल किस टाइप के वेरिएबल? दीज, ये तीनों के तीनों वेरिएबल जो हैं कंटिन्यूअसली, ये जो तीनों वेरिएबल हैं, ये तीनों वेरिएबल इस टाइप के वेरिएबल हैं कि जिनका आप कंटिन्यूअसली डेरिवेटिव निकाल सकते हो, कंटिन्यूअसली आप इनका डेरिवेटिव निकाल सकते हो, ये वैल्यू आपकी जीरो ही नहीं होगी। यस और नो? अब आपका साइन का डेरिवेटिव आप निकालते रहिए, साइन का होगा कॉस, कॉस से होगा साइन, साइन से होगा कॉस, कॉस से होगा sine, e to the power x का निकालिए तो e to the power x का तो e to the power x, e to the power x, e to the power x, e to the power x continuously होता रहेगा। तो हमने क्या हुआ इस फॉर्मूले में जब हमने इन वैल्यूज को रखा, u की जगह पर हमने किसको रखा, x to the power n को, और e to the power a x को जब हमने यहां पर रखा, जैसे ही हमने सारे वेरिएबल्स को इनमें रखा तो ये जो फॉर्मूला है, ये जो फॉर्मूला है इसमें जब आपने रखा तो इसकी वैल्यू फिर से किस चीज में कन्वर्ट हो गई, ये फिर से किस चीज में कन्वर्ट हो चुकी है, ये सारे की फिर से फिर से अपने इस फॉर्म में ही कन्वर्ट हो चुकी है, u dot v d x में। और अगर ये फिर से यही फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी है तो आप यहां पर इस सेकंड केस में फिर से आप आईलेट रूल अप्लाई करेंगे।
फिर से आप इसमें आईलेट रूल अप्लाई करेंगे और फिर से जब आप इसमें आईलेट रूल अप्लाई करेंगे तो आपकी फिर से वैल्यू वही आ जाएगी। कौन सी आ जाएगी, u into v one minus of first function as it is. यहाँ पे डेरिवेटिव तो हो चुका था, तो is nothing but v one v two plus of, अब इसकी बात करी जाए तो triple derivative double derivative minus of this one, कुछ नहीं है ये। इस चीज को अगर आप बात करें तो डेरिवेशन में सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो होता है, ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है इसमें फिर से आईलेट रूल रखता है। सिर्फ इतना ध्यान रखिए कि ये जो वैल्यू है इसमें फिर से आईलेट रूल लग जाता है, और जिस इस वैल्यू में फिर से आईलेट रूल लगता है तो फिर से आप आईलेट रूल लगा के क्या करेंगे, ये वैल्यू फिर से लिखेंगे। तो सेम फॉर्म में यही चीज होती है। इस फॉर्म की बात की जाए तो अब आपने इसको तो छोड़ दिया, इस टर्म में लिया तो फिर से आईलेट रूल लग गया। किसी को कोई डाउट? मुझे पता है बहुत से लोगों को अभी डाउट होगा, बहुत से लोगों का अभी कंफ्यूजन क्लियर नहीं होगा, मुझे पता है। तो जिन लोगों का भी कंफ्यूजन क्लियर नहीं हो अभी वह लोग रुकिए, मैं आपको इसका यूज करके बताऊंगा तो आपको सारी चीजें समझ आ जाएगी, लिबनेट रूल का समझ आ जाएगा। अभी बस सिर्फ आप इतना ध्यान रखिए, अभी सिर्फ गाइस आप इतना ध्यान रखिए कि लिबनेट रूल डिराइव किससे हुआ, लिबनेट रूल डिराइव हुआ है आईलेट रूल से। लिबनेट रूल किससे डिराइव हुआ है, आईलेट रूल से। क्यों डिराइव हुआ है, क्योंकि ये जो v है, v जो है e to the power a x sine a x cos a, ये जो वैल्यूज हैं ये जो है continuously derivative and continuously integrative value है। तो इन वैल्यूज की बात की जाए तो ये वैल्यूज में जब हम इस फंक्शन में सेकंड यहाँ पे रखते हैं तो ये जो सारी वैल्यूज जो रहती हैं फिर से हमारे को यहाँ पे आईलेट रूल लगाने को दे देते हैं और कंटिन्यूअसली हमारा आईलेट रूल यूज होता रहता है और एक्सपेंड होता रहता है। तो अब क्वेश्चन उठता है कि सर अगर कंटिन्यूअसली ही ये यूज रह, होते रहेगा, ये वैल्यू तो अप टू इन्फाइनाइट तक आपने बता दी कि अप टू इन्फाइनाइट तक आपने कह दी, तो हम कब तक ये फॉर्मूला यूज करते रहेंगे, किस टर्म तक यूज करते रहेंगे। तो ध्यान से देखिए, आप ध्यान से देखिए, कल ही मैंने आपको बताया था कि अल्जेब्रिक फंक्शन के साथ प्रॉब्लम क्या है। अल्जेब्रिक फंक्शन कुछ देर तक तो डेरिवेटिव होता है, फिर उसके डेरि उसकी वैल्यू जो है कांस्टेंट हो जाती है और जीरो हो जाती है, फिर उसके डेरिवेटिव की वैल्यू जीरो आने लग जाती है। तो ध्यान से देखिए, अगर ये वैल्यू यहां पर वैल्यू क्या हुई है, अगर आपकी value let us suppose u is equal to x cube है, v तो कुछ भी मान लीजिए, v की वैल्यू मान लीजिए e e to the power x है, ओके। तो मुझे यह बताइए ये वैल्यू कितने तक डेरिवेटिव होगी? आप कहेंगे सर इसका फर्स्ट डेरिवेटिव पॉसिबल है, यस। इसका सेकंड डेरिवेटिव पॉसिबल है, यस। इसका थर्ड डेरिवेटिव पॉसिबल है, यस। बट इसका फोर्थ डेरिवेटिव की बात करें आपसे तो आप क्या कहेंगे, इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो। और अगर फोर्थ डेरिवेटिव की जीरो है वैल्यू है, इसका मतलब जितने भी हायर ऑर्डर डेरिवेटिव है फोर से ज्यादा, फोर फाइव सिक्स सेवन जितना भी डेरिवेटिव होगा सारी वैल्यू इससे आगे की जीरो हो जाएगी। और जब इससे आगे की सारी वैल्यू जीरो हो जाएंगी, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना ही फॉर्मूला यूज होगा। एक एग्जाम्पल से आपको कराता हूं, एक नहीं दो एग्जाम्पल से कराता हूं। पहले आप इस एग्जाम्पल को, को ट्राई करिए, एक मिनट का टाइम दूंगा। आफ्टर that मैं कराता हूं इसको। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, integration of x cube e to the power twice of x dx. जिन लोगों को ये डेरिवेशन में दिक्कत आ रही है उन लोगों को मैं बता रहा हूं, ये कोई एज सच आपके लिए डेरिवेशन है नहीं, सिर्फ आपको इतना ध्यान रखना है कि जो भी वैल्यूज जो आती है, आइलेट लेबिनेट रूल जो है आइलेट रूल से ही डिराइव हुआ है, और इसमें ये जो वैल्यू है यहाँ पर फिर से आइलेट रूल लगता है, फिर इसीलिए ये एक्सपेंशन होता रहता है। बस इतना ही आपको ध्यान रखना, और ये आपसे कोई पूछेगा नहीं। ये फिर भी मैंने आपके लिए बेस तैयार करने के लिए बता दिया कि आपको ये रहे कि हाँ यार रटना ना रहे कि ओवरऑल मैथ्स को कुछ फील भी तो करना रहे कि ये लेबिनेट रूल आया कहाँ से। बस चलिए ये क्वेश्चन करिए, आप लोगों के लिए मैं एक मिनट का टाइम सेट कर देता हूं। चलिए टाइम स्टार्ट हो चुका है, करिए सभी लोग। Integration of x cube e to the power twice of x dx. अगर किसी को प्रॉब्लम है, फॉर्मूला याद नहीं है तो चलिए मैं फॉर्मूला पेज खोल देता हूं। फॉर्मूला पेज पे देख लीजिएगा, ये है आपका फॉर्मूला पेज, ठीक है, एंड ये आपका क्वेश्चन है, जल्दी से करिए। Last thirty second guys, last thirty second. और जिन लोगों को लगता है कि सर बहुत बेसिक से हम पढ़ रहे हैं, कल किसका कमेंट था, दिवाकर का कमेंट था आई थिंक। दिवाकर आप कह रहे थे सर बहुत स्लो चल रहा है, बहुत बहुत ज्यादा बेसिक से पढ़ा रहे हैं, gate के क्वेश्चंस कराइए। डायरेक्ट gate के क्वेश्चन नहीं करा सकते दिवाकर, डायरेक्ट gate के क्वेश्चंस कराने से कोई फायदा नहीं है, ठीक है। पहले आप बेस तो तैयार करिए, फिर हम आपसे देखते हैं, आप आइएगा स्पेशल सेशन में दिवाकर, फिर हम देखते हैं। यहां पर अगर बात की जाए, tell me this is your algebraic function and this is your exponential function, okay. Now tell me, अगर हम यहाँ पे आइलेट रूल भी लगाएं, इस क्वेश्चन को आप आइलेट रूल से सॉल्व कर सकते हैं, ऑफ कोर्स इसको आप आइलेट रूल से भी सॉल्व कर सकते हैं, और इसे किससे यूज कर सकते हैं, इसे और हम लेबिनेट रूल से भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि आइलेट रूल भी लगाते रहिए तो भी सेम आंसर आना है, और लेबिनेट रूल को भी लगाएंगे तो भी सेम आंसर आना है। चलिए तो इसकी अगर अपन बात करें तो पहले तो अगर इसकी बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट फंक्शन किससे मानेंगे हम, this is u is equal to कितना हो जाएगा x cube, and v is equal to क्या हो जाएगा e to the power twice of x, okay. तो अगर हम बात करें तो इसके इंटीग्रेशन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, u into v d x की वैल्यू कितनी हो जाएगी। अब सुनिए, इसको याद करने का भी तरीका बताता हूं, ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए। आपको आइलेट रूल तो याद है, लेबिनेट रूल को याद करने के लिए बता रहा हूं। आपको आइलेट रूल याद है गाइस? यस। अगर आपको आइलेट रूल याद है तो आइलेट रूल कैसा रहता है, First function as it is integration of second minus, यहां तक तो आपका आइलेट रूल हो गया, जल्दी से बताइए, यहां तक तो आपका आइलेट रूल हो गया कि कोई चेंज आया है? बिल्कुल चेंज नहीं आया। क्या है? First function as it is integration of second minus, means आपने आइलेट रूल लिख दिया है, बस आपने इतना लिख दिया मतलब तो आइलेट रूल हो गया। कैसे? अब आपको क्या करना है, अल्टरनेट माइनस प्लस लेना है, minus plus minus plus alternate minus plus, sign के कोई दिक्कत, minus plus minus plus alternate minus plus minus plus हो गया, फर्स्ट थिंग। और अल्टरनेटिवली अगर बात की जाए, या अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेरिवेटिव बढ़ाते जाइए, यहाँ पे जीरो डेरिवेटिव, यहाँ पे first derivative, second derivative, third derivative, सारे डेरिवेटिव बढ़ाते रहिए और इसका इंटीग्रेशन बढ़ाते रहिए, second integration, third integration, fourth integration. तो आपको बिल्कुल कंफ्यूजन ही नहीं होगा कि हमें कैसे लेबिनेट रूल को याद रखना है। जल्दी से बताइए, ये मेरा ट्रिक था, मैंने इसको ऐसा ध्यान रखा था कि यार लेबिनेट रूल की स्टार्टिंग अगर हम लिख लें, अगर हम लेबिनेट रूल की स्टार्टिंग लिख लें किसकी मदद से, आइलेट रूल की मदद से, फिर तो सारा फॉर्मूला ही इजी। तो मैंने भी इसको ऐसा ही याद किया था, आपको लगे तो आप ऐसा याद करिए या फिर आपको जो भी तरीका है उसको याद रखिए, बस याद रखना है आपको। कैसा है याद रखना है, first function as it is integration of the second minus differentiation. अब यहां तक अब हमारा हो गया माइनस तक में, कहां से आया ये, आइलेट रूल से, यहां तक हो गया, तो फिर इससे आगे तो बिल्कुल सरल ही है। यस और नो गाइस? चलिए आगे चलते हैं। अब आगे अगर इसकी बात की जाए, अगर हम इसकी बात करें, this value is u into v d x, इसकी अगर अपन बात करें तो लेबिनेट रूल आपने लगा दिया, क्या था, first function as it is integration of second minus, अब तो हमारा अल्टरनेट करते रहेंगे, यहां से इसका डेरिवेटिव बढ़ा दीजिए u, इसका इंटीग्रेशन बढ़ा दीजिए, alternate sign plus u double dash v three minus u triple dash v four plus u one two three four v five up to dash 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 infinity, यहाँ पे माइनस साइन लगा लीजिए। और जैसे ही अगर मैं बात करूं integration of u into v d x की, अगर मैं बात करूं, first thing tell me guys, अगर मैं इसकी बात करूं integration of u dot v into d x, इसकी बात करूं तो सबसे पहली चीज अगर आप बात करें, फर्स्ट फंक्शन कितना हो जाएगा, is nothing but x cube. V one की बात करूं, integration of e to the power two x कितना होगा, e to the power two x divided by two, okay, minus of minus of इसकी बात करें, इसका फर्स्ट डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, thrice of x square into, इसकी अगर मैं बात करूं इसका डबल इंटीग्रेशन कैसा होगा। अब ध्यान से सुनिए, डबल इंटीग्रेशन के लिए आप ऐसा नहीं करेंगे कि पहला इंटीग्रेशन निकालें फिर उसको इंटीग्रेट करें, नहीं, ये किस चीज की वैल्यू है, ये फर्स्ट इंटीग्रेशन की पूरी की पूरी वैल्यू फर्स्ट इंटीग्रेशन की है। और अगर मुझे इसका सेकंड इंटीग्रेशन निकालना तो डबल इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा इसका, फिर से अगर इसे इंटीग्रेट करेंगे is nothing but e to the power two x divided by four क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू फिर से हो जाएगी e to the power two x by two और e to the power two x by two first था, सेम ही वही वैल्यू हो रही है। आगे बात करें, आगे अगर अपन बात करें this value is u double dash की बात की जाए, अब मुझे क्या करना है, ये फर्स्ट डेरिवेटिव हो चुका था, अब इसका मैं सेकंड डेरिवेटिव निकालूंगा तो कितना हो जाएगा, सिक्स ऑफ एक्स। ओके, इसकी अगर बात करेंगे तो ये हो जाएगी six of x. V three की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, v three is nothing but e to the power two x divided by eight. Okay, this value यहाँ पे अगर आप प्लस आ चुका तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस इंटू, फिर से अगर आप डेरिवेटिव करेंगे तो इस value is nothing but six, this value is nothing but e to the power two x divided by sixteen plus of zero up to something. Now tell me, now tell me, formula आपका टर्मिनेट हुआ कि नहीं? ऑफ कोर्स होगा, ऐसा थोड़ी ना कि फॉर्मूला चलता ही रहेगा। कैसे टर्मिनेट होगा? अगर ये इसकी वैल्यू बात करी जाए, अगर ये थर्ड ऑर्डर की वैल्यू दी हुई है, अगर ये आपको कितना इसका है, आपकी अगर इसकी मैं बात करूं पावर कितनी है वेरिएबल की, हाईएस्ट तीन पावर है, किसकी, अल्जेब्रिक फंक्शन की, तो चौथा क्या रहेगा, डेरिवेटिव जीरो होगा। और अगर चौथा डेरिवेटिव जीरो है तो उससे आगे कोई भी टर्म लीजिए, सारी वैल्यू जीरो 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 ही आने वाली। मीन्स हमको सिर्फ और सिर्फ डेरिवेटिव तीन तक का लेना है। तो अब आपको समझ आया कि क्यों हमेशा अल्जेब्रिक फंक्शन, कल मैंने कहा था अगर आपको फील नहीं आया होगा तो आज ला दूंगा, तो आप बताइए आपको समझ आया कि क्यों हम हमेशा अल्जेब्रिक फंक्शन को फर्स्ट ऑर्डर में लेते हैं और एक्सपोनेंशियल और ट्रिग्नोमेट्रिक को सेकंड में, जल्दी से बताइए। ओके चलिए एक क्वेश्चन और देता हूं, फिर फिर आगे चलेंगे। Second question, integration of x square sine of three x d x. चलिए करिए, आप लोगों के लिए मैं टाइम दे देता हूं फिर से, आपके लिए थर्टी सेकेंड्स का टाइम है। ये क्वेश्चन थर्टी सेकेंड से ज्यादा का है भी नहीं डियर, थर्टी सेकेंड्स का टाइम है आपके पास। चलिए ट्राई करिए, जल्दी से करिए, थर्टी सेकेंड्स का टाइम है। चलिए guys, time's up, time's up, time's up. कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार। फर्स्ट थिंग, अगर इसकी बात की जाए तो ये क्या हो चुका है आपका फर्स्ट फंक्शन, मींस ये हो चुका है आपका u, और इसकी बात की जाए ये हो गया आपका v। और अगर हम बात करें आपका एक अल्जेब्रिक फंक्शन, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, कौन सा रूल यूज करेंगे, आईलेट रूल। आईलेट रूल क्या कहता है, First function as it is, this is nothing but x square integration of the second. तो बताइए sin 3x का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus of cos 3x divided by 3, yes और नो? ओके, ये क्वेश्चन मैंने इसलिए दिया था ताकि आपके माइनस प्लस की आपको चीजें समझ आए कि आप माइनस प्लस की मिस्टेक कहाँ कर सकते थे। इसकी बात की जाए तो यहाँ पे अब आ जाएगा माइनस साइन। अब इसका क्या हो गया है, ये फर्स्ट टर्म जो रहती है उसका क्या चलता है, डेरिवेटिव। इसका डेरिवेटिव कितना हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो गई एक्स स्क्वायर का करेंगे is nothing but twice of x. अगर मैं इस वैल्यू को करूं तो इसका क्या रहना है, फर्स्ट इंटीग्रेशन हो चुका है। अब आप इसका क्या करेंगे, डबल से इंटीग्रेट करेंगे, तो डबल से इंटीग्रेट करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस साइन अंडर कंसिडरेशन आएगा कि नहीं आएगा डियर। क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट इंटीग्रेशन है, सेकंड इंटीग्रेशन हम फिर से करेंगे तो माइनस साइन लेना ही पड़ेगा। माइनस साइन इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, sine of three x divided by nine. Okay now अभी आप क्या सिंप्लीफिकेशन करेंगे, बिल्कुल मत करिएगा। सिंप्लीफिकेशन आप कब करेंगे डियर, सिंप्लीफिकेशन आप करेंगे जब पूरी स्टेप लिखा जाएंगी तब, क्योंकि वरना आपको बार बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा। अब आगे चलिए इसकी बात करें, आगे इसमें बात की जाए तो यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो चुका माइनस साइन, अब आ जाएगा हमारा कौन सा प्लस साइन, प्लस साइन आ जाएगा। इसका अब हम क्या करेंगे डेरिवेटिव, तो इसका हो गया टू। नाउ इसके बाद अगर हम बात करें इसका इंटीग्रेशन अब हम फिर से करेंगे तो क्या हो जाएगा, ट्रिपल इंटीग्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। माइनस साइन तो हमारा ये पहले से ही है। फिर अब हम बात करेंगे तो साइन थ्री एक्स का कितना हो जाएगा, minus of cos three x divided by minus of cos three x divided by twenty seven up to, अगर हम इसकी बात करें तो अब सारी वैल्यू जीरो होने वाली, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पे हो चुका है कांस्टेंट और इस कांस्टेंट का आप डेरिवेटिव करेंगे तो वैल्यू जीरो हो जाएगी। कर लीजिए इसे सिंप्लीफाई। अब आप कर सकते हैं इस वैल्यू को करा तो minus of cos three x divided by three x square. ये क्वेश्चन सिर्फ आपको इसलिए दिया कि आपको सिंप्लीफिकेशन का समझ आ सके कि आपको सिर्फ सिंप्लीफिकेशन सिर्फ और सिर्फ डियर तब करना है जब आपके क्वेश्चंस का पूरी आपकी पहली स्टेप लिखा जाए। इस वैल्यू की बात की जाए minus minus plus sine of three x divided by nine two by nine into x minus minus again plus two by twenty seven cos of three x. जल्दी से कमेंट करिए कितने लोगों का ये आंसर आ चुका था, जल्दी से कमेंट करके बताइए कितने लोगों का ये आंसर आ गया था। चलिए जितने भी लोगों का आंसर आ गया था very good guys, very good, आप अच्छा जा रहे हैं। चलिए आगे मूव करते हैं। अब बात करते हैं कि लेबिनेट रूल्स पे आपको कमांड आई। लेबिनेट रूल आपको समझ आया कि लेबिनेट रूल कहीं और से नहीं आया है, आइलेट रूल से आया है। कैसे उसका डेरिवेशन के कैसी सारी चीजें हुई है वह आपको मैंने बता दी है, उसका यूज क्या है ये बता दिया। लेबिनेट रूल में इससे ज्यादा कुछ है भी नहीं। अब आगे बात करते हैं कुछ रिजल्ट, आपको स्टैंडर्ड रिजल्ट बता देता हूं।
कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट आपको बता देता हूं। स्टैंडर्ड रिजल्ट की बात की जाए तो रिजल्ट नंबर वन, फर्स्ट थिंग, अब आपको एक चीज पता होगा, आपने पढ़ा होगा कि integration of f dash of x upon f of x dx is equals to log of x plus of c। आपको ये चीज तो बताया होगी, log of f of x plus c, ये फॉर्मूला आपने सुना होगा। अब ये फॉर्मूला आया कैसे, ये चीज मैं बताता हूं। अब आप एक काम करिए, मेरी बात सुनिए ध्यान से। अब आपने बोल दिया कि मैं मानता हूं f of x is equals to, example देता हूं, मैंने बोल दिया let us suppose f of x is equals to x square, let us suppose मैंने f of x की वैल्यू कितनी मान ली, मैंने f of x की वैल्यू, चलिए ये मत मानिए आप x ही मान लीजिए, मैंने मान लिया f of x की value let us suppose x, yes और नो, ओके। अगर मैं आपसे पूछूं f डैश ऑफ x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप कहेंगे sir f dash of x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अगर हम इसके डेरिवेटिव की बात करें तो वैल्यू हो गई वन। नाउ इस कंडीशन में अगर हम रखते हैं, इस कंडीशन में अगर हम ये सारी वैल्यू रखते हैं तो this value is come out to be f dash of x is nothing but one upon this value is nothing but x into dx। Overall value आपका इसका इंटीग्रेशन की बात करें तो आप क्या कहेंगे, this value is nothing but log of mod of x plus c। Now tell me, अब मेरा डाउट ये, अब मेरे को आप ये बताइए कि यहां पर अगर बात की जाए तो ये क्या था, this is nothing but f of x, तो ओवरऑल आपकी वैल्यू क्या आ चुकी है, log of f of x plus c। बताइए समझ आया या नहीं, जल्दी से मुझे बताइए, आप लोगों को ये स्टेप समझ आई? आपको कोई भी चीज रटना नहीं है। जब मैं आपको लेबनेट रूल जैसी चीज का सारी चीजें बता सकता हूँ कि लेबनेट रूल आया कहां से, क्या डेरिवेशन है, तो आपको ये जो बेसिक फॉर्मूला ये तो रटना भी नहीं है, आपको डायरेक्ट फील आना चाहिए, समझ आना चाहिए कि ओवरऑल होता क्या है। यस और नो, ओके। दूसरी प्रॉपर्टी बताता हूँ, दूसरा रिजल्ट, दूसरा रिजल्ट होता है integration of f of x की whole power n f of x dx is equals to is equals to f of x की whole power f of x की whole power n plus one upon n plus one plus of c। Say yes or no, f of x की whole power n, this value is nothing but f dash of x, just a minute, this value is nothing but f dash of x। Integration of f of x की whole power n into f dash of x dx is equals to this value, ये आपको दी हुई है, तो इसका क्या इंटीग्रेशन होगा, टेल मी। अगर मैं आपको बताता हूँ इसका प्रूफ देता हूं, एक काम करिए, अब आप मान लीजिए f of x को सेम मान लीजिए x, एग्जाम्पल से समझिए, एफ ऑफ एक्स को आपने मान लिया सेम एक्स मान लिया, अगर आपने इसको एक्स माना है तो इसकी वैल्यू क्या अगर मैं आपसे कहूं तो आपका एफ डैश ऑफ एक्स कितना हो जाएगा, this value is nothing but one. और अगर मैंने बोल दिया लेट अस सपोज एन की वैल्यू आप मान लीजिए टू, एन की वैल्यू मान लीजिए टू, तो आपकी वैल्यू ओवरऑल क्या हो गया, ये इंटीग्रेशन ऑफ, इसका यूज करें एफ ऑफ एक्स की पावर एन मींस एक्स की पावर एन मींस एक्स का square, f dash of x is nothing but one into d x, तो इसका आप इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, this value is nothing but x cube divided by three plus of constant. Yes और नो। अगर मैं आपसे इसके सिंप्लीफिकेशन पूछूं तो इस वैल्यू को आप क्या लिखेंगे, this value is nothing but f of x, this value is nothing but f of x and this value is nothing but f of x. इसको आप क्या लिख सकते हैं, two plus of one upon two plus of one plus of c. तो ये वैल्यू क्या हो गई है, एफ ऑफ एक्स की whole power two plus of one is nothing but n plus of one upon n plus of one plus c. जल्दी से बताइए समझ आया है? कोई भी फॉर्मूला रटना नहीं है, हर फॉर्मूले का मैं आपको डेरिवेशन बता रहा हूं, इससे ज्यादा बेसिक आपको और क्या बताऊं। और जो बात आपको जिन लोगों को ये लगता है, जो लोग कमेंट करते हो, कमेंट करने से पहले आप सोचा करिए कि आपको कह देते हैं कि सर डायरेक्ट न्यूमेरिकल कराइए, कैसे करा दें आपको बिना ये बेसिक्स समझा। और जिन लोगों को डायरेक्ट न्यूमेरिकल का लगता है कि सर हमें न्यूमेरिकल कराइए, तो आप स्पेशल सेशंस में आइए, आपको बहुत भर भर के न्यूमेरिकल कराता हूं मैं। डिफरेंशियल कैलकुलस में ही सिर्फ मैंने आपको 90 क्वेश्चंस डिफरेंशियल कैलकुलस में कराए, सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशियल कैलकुलस में 90 क्वेश्चंस। तो आप देखिए आपको क्वेश्चंस तो बहुत ज्यादा होंगे, बट आपको बेस तैयार करना यहीं से होता है। आपको बेस के लिए यूट्यूब पर आना है और क्वेश्चंस के लिए आपको स्पेशल सेशंस में आना है, तो दोनों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यस और नो। चलिए तीसरा फॉर्मूले पे अगर आपको लेके चलूं मैं, third formula is integration of e to the power f of x into f dash of x d x. इसका फॉर्मूला की अगर बात की जाए तो इसका फॉर्मूला है is nothing but e to the power f of x plus c. यार ये फॉर्मूला तो मुझे डिराइव कराने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी करा देता हूँ, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। चलिए बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। एग्जाम्पल लीजिए, अगर आपकी बात की जाए तो आपका वैल्यू क्या है, e to the power f of x से into f dash of x. तो एक काम करिए, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू मान लीजिए एक्स ही मान लीजिए, तो वैल्यू अगर इस फंक्शन के हिसाब से बात की जाए तो ये वैल्यू हो गई e to the power f of x is nothing but e to the power x into f dash of x is nothing but इसका एफ डैश ऑफ एक्स कितना हो जाएगा वन। तो ओवरऑल वैल्यू कितनी हो गई इंटू वन डी एक्स। इसके अगर अपन इंटीग्रेट करें तो इसकी वैल्यू क्या आ चुकी है, इसका अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो आप कहेंगे e to the power x plus of c. और अगर मैं कहूं तो this value is nothing but e to the power x की वैल्यू की बात की जाए, एक्स क्या है, x is nothing but f of x, plus of c. कुछ नहीं है, सारे आपको बस इसके फॉर्मूले जो भी हैं उनको फॉर्म में लिखा है, उनको अपन ने यूज कर लिया और फिर आपको बता दिया कि ये आया कहां से, फिर वह आपको बता दिया कि ओवरऑल आया कहां से। जल्दी से बताइए, समझ आया? इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला कौन सा है? इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला ये वाला, रिजल्ट नंबर फोर। ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इसका यूज क्या है ये मैं आपको बताऊंगा, बट सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला यही है। इस फॉर्मूले की बात की जाए, is nothing but e to the power x integration of e to the power x f of x plus of f dash of x dx। इसकी वैल्यू आपको निकालनी है, किसकी? Integration of e to the power x f of x f dash of x dx। जल्दी से बताइए, अगर किसी को पता है तो कमेंट करिए जल्दी से, अगर किसी को पता है इसका तो कमेंट करिए जल्दी से। चलिए मैं बताता हूँ, इसका फॉर्मूला होता है e to the power x into f of x plus of c। ध्यान रखेंगे इसका फॉर्मूला, इसका फॉर्मूला होता है e to the power x f of x plus of c। क्या ऐसे डेरिवेशन हुआ है? डिराइव बता देता हूं कैसे हुआ है। एग्जाम, एग्जाम्पल बाद में बताऊंगा, पहले तो ये बताता हूं कि ओवरऑल डिराइव कहां से हुआ, कैसे हुआ है। इसकी बात की जाए तो एक, एक काम करिए, एफ ऑफ एक्स का एक काम करिए, आप f of, f of x को मान लीजिए x square, f of x को चलिए एक्स ही मान लीजिए, एफ ऑफ एक्स को एक्स स्क्वायर लेके हम क्यों उसमें जाएं, हमने बोला क्या, इसको मान लीजिए एक्स ही मान लीजिए। जैसे ही आपने एक्स माना तो आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है, ओवरऑल आपको वैल्यू निकालनी है e to the power x, f of x की वैल्यू हो चुकी है x, f dash of x की बात की जाए तो is nothing but one into d x, इसकी आपको ओवरऑल वैल्यू निकालनी है। तो निकालिए इसको, आपने कहा e to the power x into x d x plus of e to the power x d x. चलिए इसको आपने जिससे ही किया, तो अगर आपने इसमें बात करें तो दिस इज, ये आपने इसमें क्या लेबनेट रूल लगा सकते हैं या नहीं? ऑफ कोर्स लगा सकते हैं। तो आपने ये कहा, चलिए this is your first function algebraic है and this is your second function. Okay, तो आप क्या कहते हैं, first function as it is, integration of second minus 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 के बाद आप यहाँ क्या करेंगे, derivative of the first function कितना हो जाएगा, जीरो इंटू, अब आप तो कुछ भी लिखिए सारी वैल्यू जीरो ही आने वाली, plus e to the power x d x. ये वैल्यू हमारी ये वाली है, इसके आगे की जितनी वैल्यू है वो तो जीरो आने वाली, क्यों? क्योंकि x का derivative, sorry sorry just a minute, x का डेरिवेटिव वन होगा, मैंने यहाँ पे जीरो लिख दिया, नहीं अभी फर्स्ट टर्म आएगी, माइनस ऑफ x का डेरिवेटिव अगर हम करें तो this is nothing but one, और इसका इंटीग्रेशन हम फिर से करें, जो फर्स्ट वैल्यू आएगी उसका इंटीग्रेशन हम यहाँ कर देंगे, is nothing but e to the power x का integration e to the power x ही आना है, प्लस ऑफ जीरो, अब सारी वैल्यू जीरो आने वाली। यस और नो गाइस, क्योंकि देखिए आइलेट रूल ही लगाया, लेबिनेट रूल ही लगाया मैंने, कुछ नहीं किया। First function as it is, integration of second minus differentiation इसका फर्स्ट का, इसका integration e to the power x का कितना भी इंटीग्रेट करिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, उसका e to the power x ही आना है। अब आपने इसको सिंप्लीफाई किया, this value is nothing but x into e to the power x minus of e to the power x, और ये वैल्यू की बात की जाए तो इसका इंटीग्रेट करा तो e to the power x, overall e to the power x, e to the power x cancelled out, answer हो गया x into e to the power x। और बताइए अगर मैं आपसे पूछूं कि ये वैल्यू कहां से आई है, इस फॉर्मूले को अगर आप यूज करें तो आपकी वैल्यू क्या आना चाहिए थी एग्जांपल के हिसाब से, integration of e to the power x into x plus one d x, इसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए थी, इसकी वैल्यू आना चाहिए थी e to the power x into f of x की कितनी वैल्यू है, x प्लस ऑफ सी। और अगर अपन बात करें तो दिस इज नथिंग बट, अगर हम इसकी बात करें तो this is nothing but f of x and this is nothing but e to the power x, this is nothing but e to the power x into f of x plus c. Yes और नो गाइस, जल्दी से बताइए, समझ आया कि ओवरऑल ये फॉर्मूला आता क्या है, कहां से, इस फॉर्मूले का इंपॉर्टेंट क्या है, जल्दी से बताइए, टेल मी, जल्दी से बताइए, समझ आया? चलिए आगे बात करते हैं। अब मैं अगर आपसे आगे की बात करूं कि इसका एक आध एग्जांपल आपको अच्छे से देता हूं, अब आप इसको करिए। अगर आपके क्वेश्चन आ जाए integration of e to the power x x square plus twice of x d x, ये क्वेश्चंस डायरेक्ट आते हैं। मेरी बात सुनिए, ध्यान से सुनिए, एक बात ध्यान से सुनिए, इसको याद कैसे करेंगे कि सर इसको याद करने के लिए ये कैसे पता चलेगी कि एकदम से स्ट्राइक कैसे करेगा हमको कि ये फॉर्मूला, तो इसको आप कैसे समझेंगे, इसको आप सुनिए, इसको आप कैसे समझेंगे, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं। फर्स्ट थिंग कैसे कि आप समझिए, जब भी मुझे एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिया होगा, जब भी मुझे एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिया होगा और उसके साइड में कोई दो वैल्यूज दी हुई होंगी, जब भी मुझे एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिया होगा उसके साइड में कोई भी दो वैल्यूज उनके एडिशन में दी हुई होंगी, कोई भी एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो उसके साइड में कोई भी दो वैल्यूज एडिशनल में दी हो तो एडिशन के साथ दी हुई हो, तो हम चेक करेंगे, उसमें हम पहले चेक लगाएंगे कि अगर ये वैल्यू एफ ऑफ एक्स है तो ये value direct f dash of x होना चाहिए, और अगर ऐसा हुआ तो हम डायरेक्टली इसका आंसर लिख देंगे this value is e to the power x, इसका कितने हो जाएगी e to the power x into x square plus of two plus of c. जल्दी से बताइए, समझ आया कि नहीं आपको, कैसे हमको स्ट्राइक करेगा, जल्दी से बताइए, समझ आया क्या, जल्दी से बताइए। समझने की कोई ज्यादा वो ऐसी टफ चीज है नहीं, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जब भी आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा, कैसे ध्यान रखेंगे, जब भी आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा उसके बगल में अगर एडिशन वाली चीज होगी, अगर उसके साइड में एडिशन की चीजें होंगी तो आपको सिर्फ उसमें चेक करना है कि क्या वह एफ ऑफ एक्स और f of f dash of x वाली टर्म है। अगर यस, इफ यस, अगर वह दोनों एफ ऑफ एक्स और एफ डैश ऑफ एक्स वाली टर्म है तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट एफ ऑफ एक्स की वैल्यू लिख देना है, ये प्रॉपर्टी यूज कर लेना। एक एक क्वेश्चन और देता हूं, this is your example number one. Example number two लिखिए। एग्जाम्पल नंबर टू क्या हो जाएगा, integration of e to the power x in the bracket sec x plus of sec x tan x. देखिए मैं इसको सिर्फ आपको एप्लीकेशन यूज कराने के लिए बता रहा हूं, ये नहीं कि आपको बेसिक के सिंपल से टफ न्यूमेरिकल देखना है ना आपको, बहुत ज्यादा टफ, तो आप एक काम करिए स्पेशल सेशंस में आइए, बहुत ज्यादा टफ तक कराएं। मैं आपको बेसिक को स्ट्रॉन्ग करा रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो कोई ये सेशन को देख के ये जज ना करे कि सर आप बहुत बेसिक चीजें पढ़ा रहे हैं, ये मैं सिर्फ आपको, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं, कल मैंने दिवाकर का कमेंट देखा था, वो डायरेक्ट ये कह रहे थे कि सर आप gate के क्वेश्चन ही करा दीजिए, हम बहुत बेसिक चल रहे हैं। डियर बेसिक से आप ये मत समझा करिए कि बेसिक जो है आपके लिए टाइम वेस्ट है, बेसिक आपका टाइम वेस्ट नहीं है, बेसिक आपके एक प्रकार से बीम है, आपको स्टैंड करने के लिए, आपकी बीम स्ट्रांग होगी तभी जाके आपसे सारे क्वेश्चंस बनेंगे। अगर मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूला देख के डायरेक्ट आपको क्वेश्चंस कराने लग जाऊंगा, कुछ समझ नहीं आएगा, आपको एक्चुअल फील ही नहीं होगा। अगर आपको एक्चुअल फील लेना है डियर, तो सारे बेसिक्स के साथ पढ़िए, बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करिए। आपको न्यूमेरिकल का आप क्यों वरी हो रहे हैं कि सर आप ऐसे पढ़ाएंगे तो हमारे न्यूमेरिकल नहीं होंगे। अभी आप एक बार स्पेशल सेशंस खोल के तो देखिए, डिफरेंशियल कैलकुलस में नब्बे क्वेश्चंस कराए थे मैंने आपको, ninety questions on a differential calculus only. तो आप सोचिए इंटीग्रल पे भी हम इतने के ही अप्रॉक्स क्वेश्चंस करेंगे, तो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बट उसके लिए मैं आपको कह रहा हूं आपको बेसिक पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि जब मैं आपको वे क्वेश्चंस कराता हूं तो आपको प्रॉब्लम होगी, और मैं नहीं चाहता कि आप बेसिक्स की वजह से आपको प्रॉब्लम हो। ओके, चलिए इसकी अगर अपन बात करें तो आप कैसे याद रखा था इसको, this is your exponential function. Exponential function हो, उसके साइड में कोई भी दो फंक्शन एडिशन में हो, तो फर्स्ट कंडीशन हमारी सेटिस्फाइड, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, उसके साइड में कोई भी दो फंक्शन एडिशन में हो, यस एडिशन में हो, यहाँ पे माइनस भी हो तो चलेगा, क्यों? अगर बाई चांस यहाँ पे अगर हमारी वैल्यू हो गई cos x, तो cos x का डिफरेंशिएशन माइनस ऑफ साइन x। मेरा मतलब कोई भी दो वैल्यू एडिशन या सब्ट्रैक्शन भी कह सकते हैं, या फिर ओनली कोई दो वैल्यूज हो। अगर दो वैल्यूज हैं तो हम चेक करेंगे कि उन दोनों में से कोई एक फंक्शन एफ ऑफ एक्स है क्या, yes this is your f of x, और अगर हम इसका डेरिवेटिव करें तो दिस इज नथिंग बट यही होगा, this is your f dash of x. और अगर ऐसी कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो हम ये प्रॉपर्टी डायरेक्ट यूज कर लेंगे, हमारा आंसर हो जाएगा e to the power x sec of x dx plus of c. Tell me guys, समझ आया या नहीं? जल्दी से बताइए, समझ आया? चलिए अब अगर हम बात करें तो लास्ट प्रॉपर्टी, अगर हम लास्ट रिजल्ट इसमें याद करें, this is your last result. Last result की बात की जाए तो इंटीग e to the power a by x d x, इस, इसके क्या होता है, इसको आप कहते हैं directly x to the power a plus of c. ये कहां से आया है मैं बता देता हूं, ये कहां से आया, आपकी value let us suppose integration of e to the power a by x d x, तो आपने इसका इंटीग्रेशन किया ऊपर में तो this value is nothing but a integration of dx by x is nothing but log of x, ओके, टेल मी, इसकी अगर बात की जाए तो यहाँ पर जाएगा कांस्टेंट सी। इसकी बात की जाए तो इसे आप ऐसा लिख सकते हैं e log of x to the power a plus of c। This value क्या होती है? This value is nothing but x to the power a plus of c। Property of log है और कुछ नहीं है ये। तो इसकी बात की जाए तो ये कहाँ यूज करने को मिलता है आपको, कहाँ यूज करने को होता है? यूज्ड इन डिफरेंशियल इक्वेशन। कौन सी इक्वेशन? Linear differential equation. देखो मिलने को तो ये आपको कहीं भी दिख जाएगा, मगर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपको नहीं पता है कि यार हमको यहाँ देखने को कहाँ मिलता है, तो आपको फिर भी बता दे रहा हूं, ये आपको लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में आपको भर भर के इसके क्वेश्चंस मिलेंगे। जब आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं तो क्या लिखते हैं? E to the power p, e to the power integration of p d x. तो पी अगर आपकी बात की जाए तो यहीं से आपके फॉर्मूला यूज होते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर के टाइम पे ये सारी चीजें बहुत यूज होती है। ओके, जल्दी से बताइए गाइस। और आप अगर आप लोगों को गाइस सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो आपको एक ही काम है कि आप सेशन को लाइक करिए। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो सभी लोग लाइक करिए। कल भी मैंने देखा था कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं, बट लाइक जो रहते हैं हमेशा कम रहते हैं। ऐसा क्यों? अगर आपको सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो आप लाइक करिए। ओके, चलिए, तो मैंने आपको कल एक चीज बताई थी कि जो डेफिनेट इंटीग्रेशन है, मैंने आपको कल एक चीजें बताई थी कि जो इनडेफिनेट इंटीग्रेशन है उसके क्वेश्चंस आपको GATE में क्यों नहीं आते, क्यों नहीं आते? क्योंकि यार अगर उसने इंडेफिनेट का क्वेश्चंस दिया तो अब आप क्या करेंगे, उस इंडेफिनेट के क्वेश्चंस में डायरेक्टली आप क्या करेंगे, डेरिवेटिव के थ्रू भी आप निकाल सकते हैं। जिन लोगों को ये बात समझ नहीं आ रही, कल के सेशन में देखिए एंड में मैंने ये चीजें एक्सप्लेन करी। तो आपके इनडेफिनेट के क्वेश्चंस तो बन ही नहीं सकते, बहुत कम ही पॉसिबिलिटीज है, और बन भी गए तो आप डायरेक्ट फॉर्मूले से हैं आप निकाल सकते हैं, नहीं तो आप डेरिवेटिव से निकाल देंगे। यस सुन, तो आपके क्वेश्चंस ज्यादातर कहां से आते हैं? Definite Integration से। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा टॉपिक Definite Integration। हेडिंग डालिए सभी लोग, हेडिंग डालिए सभी लोग, हेडिंग डालिए Definite Integration। चलिए, तो Definite Integration में पहली चीज तो यह आती है कि ओवरऑल इनडेफिनेट इंटीग्रेशन और Definite Integration में अंतर क्या है। तो सिर्फ पहले मैंने आपको कल बताया था कि Definite Integration और इनडेफिनेट में अंतर यह है कि आपको लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन यहां पता रहती है। तो लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन का पता होने से क्या मतलब है, मैं बताता हूं। Let us suppose, let us suppose करिए आपको मैंने कहा कि इंटीग्रेट करिए एक्स स्क्वायर डी एक्स को, तो आपने इंटीग्रेट करके कह दिया x cube by three plus of constant, जो भी कह दिया। मींस अभी आपको श्योर नहीं है, ये जो कांस्टेंट है इस चीज का ध्यान रख लेता है आपका, ये इस चीज के अभी अपन बात करें तो यहाँ पे इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में ये श्योरिटी नहीं है कि ओवरऑल हमारी वैल्यू कहां से कहां तक होने वाली, क्योंकि यहाँ पे लिमिट नहीं। बट डेफिनेट इंटीग्रेशन में क्या होगा, अगर आपने इससे वैल्यू की बात कर दी टू से लेकर three mean x square d x, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि आपको इंटीग्रेट जो करना है उसमें आपकी लिमिट फिक्स है कि आपको उसे टू से लेकर थ्री तक ही करना है। टेल मी, इसको आपको करना है कहां से लेकर टू से लेकर थ्री तक। तो let us suppose ये लाइन मान लीजिए, सिंपल सी बात करिए, ये आपका हो गया टू, ये हो गया आपका थ्री। ओके, जल्दी से बताइए, ये हो गया टू और ये हो गया थ्री। मींस आपको ये पता है, अभी आपको सिर्फ ये पता है कि मुझे टू से लेकर थ्री के बीच में इसको इंटीग्रेट करना है। अभी आपको ये चीज पता चल गई कि मुझे टू से लेकर थ्री के बीच में इसे इंटीग्रेट करना है। तो अभी तक आपको ये है कि भाई ये जो वैल्यू है, मेरा जो फंक्शन है, इसको इंटीग्रेट टू से लेकर थ्री तक करूंगा मैं। बट इससे पहले तक आप क्या कर रहे थे, सिर्फ और सिर्फ उसे इंटीग्रेट कर रहे थे, उस पर बाउंडेशंस नहीं लगा रहे थे कि इसकी बाउंडेशन, इसकी बाउंड्री कंडीशन ये है कि एक्स की वैल्यू टू से लेकर थ्री तक ही लेनी। अभी इससे पहले तक आप क्या कर रहे थे, उसमें बाउंडेशंस नहीं लगा रहे थे। अब हम बाउंडेशंस लगा देंगे, उनका क्या यूज होने वाला है, किस प्रकार से सारी चीजें यूज होती है, वह मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा। उसके लिए जब मैं आपको लेंथ ऑफ द कर्व पढ़ाऊंगा, volume of revolution, solid of revolution, सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। तो बस अभी आप इनडेफिनेट और डेफिनेट इंटीग्रेशन में इतना समझ लीजिए कि इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में क्या होता है, लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन नहीं होती, और डेफिनेट इंटीग्रेशन में क्या होता है, लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन होती है। ओके, तो कुछ प्रॉपर्टीज की अगर अपन बात करें डेफिनेट इंटीग्रेशन की, पहली प्रॉपर्टी अगर मैं आपसे पूछूं ए से लेकर B f of x d x, A से लेकर B f of x d x का अगर मैं आपसे इंटीग्रेशन पूछूं तो आप क्या कहेंगे, ए से लेकर B f of x d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, इज नथिंग बट इसका जो इंटीग्रेशन वैल्यू आएगी, let us suppose capital F आया तो उसकी वैल्यू हो गया upper limit minus of lower limit. से यस और नो, अगर मैंने इसके इंटीग्रेशन की बात करी तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए से लेकर बी जो भी इंटीग्रेशन आएगा उसमें upper limit minus of lower limit. Okay, second की बात करूं, अगर ए से लेकर B f of x d x की अगर मैं बात करूं तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं माइनस टाइम बी से लेके a f of x d x लिख सकता हूं। यस ऑफ कोर्स लिख सकता हूं। इसको मुझे बताने की भी जरूरत नहीं थी, बट फिर भी मैंने आपको बता दिया कि इसको मैं ए से लेके B f of x d x is equal to minus time B से लेके a f of x d x लिख सकता हूँ। यस, किसी भी प्रकार से इसमें वरी होने की जरूरत नहीं। क्यों यार, क्यों नहीं लिख सकता, इसकी वैल्यू क्या आएगी, f of b minus f of a, इसकी वैल्यू क्या आएगी, f of a minus f of b, means overall minus sign का ही तो अंतर है। ओके, तीसरी चीज अगर मैं आपसे पूछूं, तीसरी प्रॉपर्टी, तीसरी प्रॉपर्टी अब मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, सुनिए ध्यान से सुन लीजिए सभी लोग, ये प्रॉपर्टी मैं अलग कलर से ही लिख रहा हूं। ए से लेके B f of x dx is equals to integration of a से लेके b f of a plus b minus of x dx।
ध्यान से सुनिए, अगर नहीं दिख रहा है तो मैं इसको यहाँ पे नीचे भी लिख देता हूं, ए से लेके b f of a plus b minus of x d x. ध्यान से सुनिए, आप लोग तो इतना टाइम से अभी मेरे साथ जुड़े हुए हैं तो आप लोग ये तो समझ चुके हैं कि जो चीज मैं कह रहा हूं वो चीज कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इससे आप याद रखिए कैसा, इसको आप स्टार मार्क करिए, जितने स्टार आप लगा सकते हैं। इससे क्या है, ये आपका ब्रह्मास्त्र है, ये आपका ब्रह्मास्त्र है। कैसे, मैं बताता हूं कैसे। जो भी क्वेश्चन आपके पास इंटीग्रेशन का आएगा, जो भी क्वेश्चन आपके पास Definite Integration का आएगा, ध्यान से सुनिए मेरे वर्ड्स को, जो भी क्वेश्चन Definite Integration का आएगा और अगर वह क्वेश्चन में आपको समझ ही ना आए कि इसमें मैं स्टार्टिंग कैसे करूं, जैसे आपको समझ ही ना आए कि मैं इसमें स्टार्टिंग कैसे करूं, तो आपको यही फॉर्मूला यूज करना है। जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेश्चन आपके पास Definite Integration का आएगा और उस क्वेश्चन में आपको समझ ही ना आए कि इस क्वेश्चन में मैं कैसे सॉल्व करूं, कैसे मैं इंटीग्रेशन करूं, समझ ही ना आए, तो उसमें आप यह ब्रह्मास्त्र यूज करेंगे। कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं हो सकता कि अगर उसमें आपसे सॉल्व नहीं हो रहा और ये फॉर्मूला लगाएं और आपको नेक्स्ट स्टेप ना मिले। ये ब्रह्मास्त्र लगते से आपको ये पता चल जाएगा कि यार अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगी, वो आपको सिंप्लीफाई में क्वेश्चन कर दें। इसीलिए जब भी आपसे क्वेश्चन ना बने उसमें ये ब्रह्मास्त्र लगाइए, पहली चीज। अब हर बार ये नहीं कहेंगे कि यार मेरे से सिंपल सा क्वेश्चन है, इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स क्या होगा, तो लिमिट भी दी हुई है तो आप उसमें नहीं, पहले हम ये लगाएंगे आफ्टर दैट करेंगे, नहीं, पहले आपको क्या करना है, ये करना है। ओके, अब दूसरी चीज, दूसरी चीज ध्यान से सुनिए, ए से लेकर b f of x d x is equal to a से लेकर बी, दिस वैल्यू आपने ये लगाया, तो इसकी पहली चीज फर्स्ट थिंग, इसको आप याद करें कैसे करेंगे, this is nothing but, this is nothing but sum of the limit, sum of limit minus x, minus of x means function, means जो भी वेरिएबल है उससे। अब बात आती है कि इसकी एक बाउंड्री कंडीशन है इसकी, इसको यूज करने से पहले ना आप एक चेक लगा लीजिएगा, ये सिली मिस्टेक का चेक ये मैं दे रहा हूं चेक है, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन मैं जब कल कराऊंगा ना आपको, जब इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल कराऊंगा तो मुझे पता है आप लोग ये मिस्टेक कर सकते हैं, इसीलिए आपको मैं यहाँ पे चेक दे दे रहा हूं कि आप यहाँ पे एक चेक करिएगा। क्या चेक करिएगा, आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ये फॉर्मूला लगाने से पहले हमेशा चेक करेंगे आप, function is continuous, function is continuous in the interval a से लेके बी, और कंटिन्यूअस की जगह आप कहें तो अच्छा से और उसमें डिफाइंड कह लीजिए, क्या कहेंगे आप? फंक्शन इज डिफाइंड। चलिए डिफाइंड कह लीजिए, function is defined in the interval. Overall मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि जो भी आप ये प्रॉपर्टी लगाएं एफ ऑफ एक्स ए से लेके बी, लिमिट ए से लेके b f of x d x, इस चीज का ध्यान रखें कि आपका जो फंक्शन है, इस चीज का ध्यान रखना है कि आपका जो फंक्शन है वह फंक्शन डिफाइंड हो इंटरवल ए से लेके बी में। बस अभी तो आप देखिएगा जब मैं इसका आपको यूज कराऊंगा तब आपको समझ आएगा कि ओवरऑल ये वैल्यू है क्या, ध्यान रखेंगे इसको। ओके, फोर्थ फॉर्मूले पे अगर हम मूव करें, चौथे फॉर्मूले की बात करें तो इस फॉर्मूले पे जाने से पहले, आगे के फॉर्मूले पे जाने से पहले मैं आपसे कुछ चीजें पूछ लेता हूं। तो इसको आप लिखिए फोर्थ थिंग, मुझे बताइए आपको इवन फंक्शन ऑड फंक्शन पता है? इवन फंक्शन ऑड फंक्शन, अगर हम बात करें f of minus of x, इसकी वैल्यू अगर एफ ऑफ एक्स के बराबर है, then it is, then function is, then f of x is even function. Example बता देता हूं, एग्जाम्पल एक काम करिए, f of x is equal to cos x मान लीजिए, और अगर हम बात करें this is f of minus of x is equal to cos of minus of x, तो this value is nothing but cos x, therefore cos of x is nothing but a even function. और एक और एग्जांपल बता देता हूं, f of x is equal to x square मान लीजिए, तो आप इसकी बात करें तो यहां पर बात की जाए तो f of minus of x is nothing but minus of x का whole square, this value is nothing come out to be f of minus of x is equals to x square, this is equals to f of x, therefore both are the even function. Okay, ये हो गया आपकी a प्रॉपर्टी। B क्या हो जाएगा, if f of minus of x, अगर if f of minus of x is equals to minus time f of x, then, then यहां पे क्या हो जाएगा, then f of x is, then f of x is odd function. कैसे होगा, एग्जांपल दूं, ध्यान से सुनिए। एग्जांपल में आप एक काम करिए, f of x is equals to मान लीजिए क्या, sin x, तो यहां पर बात करें तो this value is nothing but f of minus of x is equals to sine of minus of x, this value is come out to be minus times of sin x, तो ये वैल्यू आपको क्या हो गई है, f of minus of x is equals to f of x.
minus f of x. इसका मतलब क्या हो चुका है, this function is nothing but the odd function. और एग्जांपल दूं आपको, एक और एग्जांपल दे देता हूं, यही ले लीजिए अलजेब्रिक में, f of x is equals to x ही मान लीजिए। आपने क्या करा, f of minus of x की अगर अपन बात करें, this value is nothing but minus of x. तो ये क्या हुआ, f of minus of x is equals to minus of f of x, means odd function. तो ये समझ आया कि इवन फंक्शन किसे कहते हैं, ऑड फंक्शन किसे कहते हैं, ये क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। फोर्थ वन, तो इसी से आपकी एक प्रॉपर्टी निकल कर आती है, फिफ्थ प्रॉपर्टी आपकी यहीं से आई है, माइनस ए से लेके प्लस ए, माइनस ए से लेके plus a, f of x d x की वैल्यू बताइए। माइनस ए से लेके plus a f of x d x की वैल्यू कितनी होती है, दो केसेस होते हैं। This one is two times of zero से लेके a f of x d x, zero से लेके a f of x d x. इसमें अगर अपन बात करें ये कब वैलिड है, जब f of x is even, okay. और इसकी वैल्यू जीरो कब आती है, when f of x is odd, okay. Now कुछ लोगों को एक और डाउट आया होगा, मैं बताता हूं ना sir, neither even nor odd कब होगा, नाइदर इवन नॉर ऑड कब होगा भाई, नाइदर इवन नॉर ऑड कब होगा, जब आपका एफ ऑफ एक्स इज ना ही इक्वल होगा minus of f of x, आपका f of minus of x जब ना ही एफ ऑफ एक्स के बराबर हो, ना ही आपके किसके बराबर हो, एफ ऑफ एक्स के, इसके बराबर अगर ना हो तो नाइदर इवन नॉर ऑड होगा। एग्जाम्पल दे देता हूं e to the power x का, अगर आप इसमें बात करें e to the power x equals to f of x, तो आपकी वैल्यू हो जाएगी f of minus of x कितना हो जाएगा, e to the power minus of x. This value and this value are ना ही ये minus of f of x के बराबर है, ना ही ये एफ ऑफ एक्स के बराबर है, तो this function is nothing but neither even, neither even nor odd. Yes और नो, समझ आया कि नाइदर इवन नॉर ऑड किसे कहते हैं? और अगर किसी को इसमें भी डाउट आता है कि सर अगर इस टाइप में फंक्शन में अगर माइनस ए से प्लस ए में हमारा function neither even nor odd का फंक्शन रहे तो क्या करें, कुछ नहीं, प्रॉपर्टी लगाने की जरूरत नहीं है, सीधे से इंटीग्रेट करिए, वैल्यूज रख दीजिए। प्रॉपर्टीज का मतलब ये क्या है, ये आपके शॉर्टकट से ये आपको डायरेक्ट तरीका है यूज करने के। और अगर आपको ये वैल्यूज नहीं आ रही हैं तो सीधी सी बात है, आप इसको फॉर्मूले में ही मत रखिए, फॉर्मूला यूज मत करिए, डायरेक्ट जनरल मेथड से यूज करिए। यस और नो। चलिए आगे मूव करते हैं। लास्ट फॉर्मूला और बता देते, कल आप ये सारे फॉर्मूले इसको देख कर आएंगे, फिर मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा। लास्ट प्रॉपर्टी आपकी जीरो से लेकर twice of a f of x d x की क्या होगा, कुछ नहीं होगा, इसकी वैल्यू होगी टू टाइम्स ऑफ जीरो से लेके a f of x d x, इसकी अगर बात करें तो ये हो जाएगी एफ ऑफ कब होगा, जब f of twice of a minus of x is equal to f of x, इसकी वैल्यू होगी जीरो कब, जब f of twice of a minus of x is equal to minus of f of x. और यार आप लोग ना बहुत कभी कभी ना बहुत ही ज्यादा सिली क्वेश्चंस पूछते हैं। अभी मुझे पता है कि अगर अभी मैं आपको बता दे रहा हूं, अगर मैं नहीं बताऊंगा तो कुछ लोग यही पूछेंगे सर अगर f of two a minus x की वैल्यू एफ ऑफ एक्स के बराबर आई तो ये हो गया, जब f of two a minus x की value minus of f of x के बराबर आई तो जीरो हो गया, और सर अगर बराबर नहीं आई तो, तो कुछ नहीं गाइस, सिंपल सा इसे इंटीग्रेट करिए। और क्या, कल मैंने एक क्वेश्चन देखा था कि मेरे से ये पूछ रहे थे कि सर इसके इंटीग्रेशन में अगर ये फंक्शन नहीं हुआ तो, यार अगर उसकी जगह पर वह फंक्शन नहीं हुआ तो आप डायरेक्ट मेथड से उसे इंटीग्रेट करिए ना। बहुत ही सिली क्वेश्चंस पूछते हैं कभी-कभी आप लोग। कल मैंने देखा था एक स्टूडेंट ने मुझे ये बोला था कि सर आपने integration of e to the power, integration of cos hyperbolic x के केस में आपने साइन हाइपरबोलिक एक्स लिखवा दिया। बताइए वह स्टूडेंट अगर ऑनलाइन है तो कमेंट करिएगा। उन्होंने पूछा था कि सर आपने integration of cos hyperbolic x का साइन हाइपरबोलिक एक्स लिखवा दिया, यहाँ पे आपने कांस्टेंट सी ऐड क्यों नहीं करा? यार अगर वह इनडेफिनेट इंटीग्रेशन है तो समझिए कांस्टेंट सी होगा। वे स्टूडेंट को देखिएगा कल के अगर आपको लग रहा है तो लाइव चैट में देखिए कल ये एक स्टूडेंट था। यार इस चीज को तो आप समझ ही सकते हैं यार, ऐसे बेसिक क्वेश्चंस तो मत पूछे कि यार, यार अगर इनडेफिनेट इंटीग्रेशन इसका मतलब यहाँ पे कांस्टेंट ऐड है, अब ऐसी चीज में अगर मैंने वहां पे प्लस सी नहीं लिखा तो ये चीज तो मत पूछिए आप एटलीस्ट। अब यहाँ पे मुझे पता है अगर मैं अभी नहीं बताता तो जरूर कमेंट सेक्शन में ये आता कि सर अगर ये f of two a minus x की वैल्यू एफ ऑफ एक्स के बराबर है, अगर minus of f of x है और अगर इसके बराबर नहीं हुआ तो, अरे नहीं हुआ तो क्या आप डेफिनेट इंटीग्रेशन का डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करिए, इसे इंटीग्रेट करिए, लिमिट रखिए, आंसर पाइए। आ, ऐसा केस नहीं हुआ तो प्रॉपर्टीज का मतलब क्या है, ये डायरेक्ट शॉर्टकट्स हैं आपके कि डायरेक्ट अगर ऐसा फॉर्म दिखे तो डायरेक्ट ये यूज करो, आंसर ये आता है। बीच की दो स्टेप गायब कर देते हैं बस, और कुछ नहीं होता है, बीच की स्टेप गायब हुई है। तो कल जो स्टूडेंट पूछ रहा था कॉस हाइपरबोलिक एक्स का आपने sir sine hyperbolic x integration बता दिया, यहाँ पे कांस्टेंट सी क्यों ऐड नहीं करा? यार डियर आपको इतना तो पता होना चाहिए कि इनडेफिनेट इंटीग्रेशन है तो कांस्टेंट सी होगा ही होगा, और अगर वहां पे कांस्टेंट सी नहीं लिखा तो आप लिख सकते थे। इसलिए कम से कम आप इतना तो शो करिए कि आप इंजीनियर्स हैं, कम से कम ये मत शो करिए कि आप सेवन्थ या एट्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, आप एटलीस्ट इतना तो शो करिए कि आप इंजीनियर्स हैं, इतना तो आप बेसिक ही रहता कि यार हाँ, और नहीं है तो आप देखिए कल के कमेंट में जाके देखिए लाइव चैट में एक स्टूडेंट ने पूछा भी था ये। तो आप ऐसी चीज के लिए बिल्कुल गाइस ऐसे बेसिक्स क्वेश्चन तो मत पूछे, मैं जितना बेसिक हो सकता उतने बेसिक से पढ़ा रहा हूँ आपको, कोई भी इतने बेसिक से थ्योरीज नहीं पढ़ाने वाला, उनके सारे यूज हुए, उनके प्रॉपर्टीज के डेरिवेशन तक मैंने आपको यहाँ बताए हैं। फिर देखिए मैंने आपको डेफिनेट, मैं आपको इतने बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, कम से कम आप ऐसे बेसिक क्वेश्चन मत पूछेगा कल से, ठीक है गाइस। आपको डाउट, अच्छे डाउट है वेल आइए जरूर सॉल्व कराता हूँ मैं, आप देखिएगा स्पेशल सेशन में आइएगा, बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा, बट कम से कम ऐसे क्वेश्चंस कोई नहीं पूछेगा। ओके चलिए गाइस, तो आज के सेशन का टाइम हो चुका है, तो अभी हम आपको बता देते हैं अभी हम आपसे मिलने वाले मिलेंगे कितने बजे, 5 टू 6 पीएम पर। 5 टू 6 पीएम पर इससे रिलेटेड हम आज न्यूमेरिकल करने वाले हैं। लिंक की बात की जाए तो लिंक कहां पर है आपके लिए, लिंक जो है आपके लिए कमेंट सेक्शन में डल चुकी है। तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में लिंक पर जाना है, वहां पर जाके आपको लिंक पर क्लिक करना है और आपको एनरोल कर लेना है। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, Unacademy ऐप पर जाके मुझे फॉलो करना है। Unacademy ऐप में जाके मुझे फॉलो करिए, तो इससे क्या होगा, फॉलो करने से आपकी कोई भी अपडेट मेरे, मेरे रिलेटेड कोई भी आपकी अपडेट मिस नहीं होगी। जो भी चीजें मैं पढ़ाऊंगा आपको सारी चीजें ऑन टाइम मिलती रहेगी, आप किसी भी प्रकार से मिस नहीं करेंगे। सेकंड थिंग, आगे बात करूं तो जिन लोगों को Subscription चाहते हैं कि वह प्लस पर Subscription चाहते हैं, वह Unacademy ऐप पर जाइए, गेट Subscription करिए और वहां पर अपना मंथली प्लान चूज करिए कि आप कितना मंथ का चाहते हैं। जैसे कि आपको वहां पर जैसे ही आप मेरा कूपन कोड यूज करेंगे आपको वहां पर इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट मिलेगा। जैसे अब आपका Subscription अगर आपने लिया लेट सपोज 1 ईयर का, तो आपका यहाँ पे प्लान कितना बता रहा है आपको, 25,000 रुपीज का आपका प्लान है, 25,000 रुपीज का। इसके में आप जैसे ही आप मेरा PallavLIVE कूपन कोड को यहाँ पर डालेंगे, जैसे ही आप कूपन कोड PallavLIVE डालेंगे आपका डिस्काउंट हो जाएगा 22,500 रुपीज हो जाएगा फाइनल प्राइस। डिस्काउंट कितने का हो गया आपको, 2,500 रुपीज का डिस्काउंट हो जाएगा। इन अ सिमिलर वे अगर आप 24 मंथ का लेते हैं तो आपका अभी प्राइस कितना है, 30,000 आपका प्राइस है। इसमें अगर आप 10% जैसे ही कूपन कोड PallavLIVE यूज करेंगे आपको 3,000 का डिस्काउंट मिलेगा और आपका प्राइस हो जाएगा two thousand twenty seven thousand rupees. तो आपको क्या करना है, आपको जब भी आप Unacademy का Subscription लेते हैं, Unacademy से आप जब भी जुड़ना चाहें आप कूपन कोड PallavLIVE यूज करें। क्यों यूज करेंगे? क्योंकि मैं अगर आपको ये सारी चीजें फ्री में, सारी चीजें आपको बेस्ट फैसिलिटी, सारा कंटेंट दे रहा हूं, अगर आपको ये सारी चीजें मिल रही हैं तो आप एटलीस्ट इतना तो आप लोग कर सकते हैं कि आप जब भी Unacademy से जुड़ें आप कूपन कोड PallavLIVE यूज कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपको मैं सारी चीजें फैसिलिटीज फ्री में दे रहा हूं तो आप एटलीस्ट इतना तो कर ही सकते हैं कि जब भी आप यूज करें तो कूपन कोड PallavLIVE यूज करें। ओके गाइस, चलिए तो आगे की ओर अगर हम बात करें तो आप लोग क्या कर सकते हैं, हमारे फेसबुक चैनल पर आप यहाँ पे जुड़ जाइए। GATE एस्पिरेंट्स ये सभी ब्रांचेस के लिए है, एमई, सिविल, सीएससी सारी ब्रांचेस के लिए है। यहाँ पर आप जो भी डाउट रहेगा आप वहाँ पर डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर बात की जाए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं हमारे, तो आप Unacademy आप हमारे टेलीग्राम चैनल GATE एमई से भी जुड़ सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल रहा, आप इससे आइए और यहाँ पर जुड़िए। ठीक है गाइस, तो आज की क्लास अपन यही खत्म करते हैं। मिलते हैं 5 PM to 6 PM में। कहाँ क्या करने वाले हैं आज हम, इंटीग्रेशंस के क्वेश्चंस करने वाले बहुत अच्छे। चलिए guys, thank you, thank you so much.